अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। सो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ अपना ईद का मेकअप लुक जो मैंने ईद पे किया था। एंड मैंने अपने चैनल पे कोई भी ईद के लिए मेकअप लुक शेयर नहीं किया आप लोगों के साथ, उसके लिए I am really sorry because I was not well. So उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा ये मेकअप लुक पसंद आएगा। सो प्लीज़ आप वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा, आप पूरा देखेंगे तभी समझ में आ जाएगा कि आएगा कि मैंने क्या कैसे किया है। सो या वीडियो को चलिए स्टार्ट करते हैं। एंड उसके पहले अगर आपको अच्छी लगेगी तो प्लीज़ अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करिएगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड।
सबसे पहले मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे ये ब्लू हेवन का प्राइमर। ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। ये प्राइमर काफ़ी अच्छा आपको फिनिश देता है, सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है एंड ये ऑलमोस्ट ख़त्म होने के कगार पे है। तो यार मैंने प्राइमर को पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लिया है। एंड then मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मेबलिन फिटमी का ये फाउंडेशन, ये भी ऑलमोस्ट ख़त्म है बट मुझे इसका शेड काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। मैंने इसका छोटा वाला पैक ट्राई किया तो, तो इसलिए आज मैं इसे ही अप्लाई करूँगी। तो यार इसे आपने अपने पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई करना है एंड then एक वेट ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसे अच्छे से आपने डैप डैप करके ब्लेंड कर लेना है, जैसा कि मैं ब्लेंड कर रही हूँ। तो मैंने फाउंडेशन बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लिया एंड ये स्लाइड चली गई थी तो मुझे काफ़ी देर वेट करना पड़ा और उसके बाद मैं कंटिन्यू कर रही हूँ। एंड then मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी मेबलिन फिटमी का ही concealer in the shade medium. मैं बहुत ही थोड़ा थोड़ा सा अप्लाई करूँगी, जस्ट मैंने वन कोट लिया एंड इसे अपने डार्क सर्कल्स को हाइड करने के लिए अप्लाई करूँगी एंड थोड़ा सा अपने नोज को हाईलाइट करने के लिए। और अब मैं इसे अच्छे से ब्लेंड करूँगी ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से। तो मैं इन सबको सेट करने के लिए यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे लैक्मे का nine to five flawless matte complexion compact. ये मेरा बहुत ही ज़्यादा फेवरेट कॉम्पैक्ट है एंड सेट कर लेने, कंसीलर एंड फाउंडेशन सेट कर लेने से क्या होता है कि ये जल्दी जाता नहीं है और क्रीज नहीं करता है। तो मैं इसे अपने पूरे फेस को अच्छे से सेट करूँगी। तो मैंने कॉम्पैक्ट को बहुत अच्छे से सेट कर लिया है एंड अब आप देख सकते हैं कि मेरा फेस कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो अब मैं करूँगी अपना आई मेकअप। आई मेकअप के लिए मैंने यहाँ पे लिया है मॉर्फी का Jaclyn Hill eye shadow palette. आज इसी से मैं अपना आई मेकअप करूँगी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी फेसेस कनाडा का ये काजल।
तो यहाँ पे मैंने इस काजल को आईलाइनर की तरह ड्रॉ कर लिया है और स्मज कर लिया। फिर मैं यहाँ इस पैलेट में से ये मेहरून शेड को लेके, मेहरून और red kind of a shade है, इसको एक ब्रश की हेल्प से लेके मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ। एज अ आईलाइनर ही मैं इसे भी अप्लाई कर रही हूँ, थोड़ा विंग आईलाइनर की तरह, और मैं इसे अच्छे से ब्लेंड भी कर रही हूँ। और इसमें से ये ब्राउन शेड को लेके मैं अपने लोअर लेस की पे लगाऊंगी एक एंगल ब्रश की हेल्प से। तो मैंने इसी तरह से अपना दोनों आई मेकअप कंप्लीट कर लिया है। और मैं ये जो इसमें सिल्वर शेड है, हाईलाइटर शेड, उसको एक अपनी सबसे छोटी वाली फिंगर से लेकर इनर कॉर्नर पे एज अ हाईलाइटर में अप्लाई कर रही हूँ। तो अब मैंने यहाँ पे लिया है लैक्मे का insta eyeliner in the shade golden, और ये जस्ट नाइन्टी नाइन रुपीज़ की ऑफर में मिलती है। वैसे इसका प्राइस वन ट्वेंटी है। तो इसे मैं अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ जैसे हम आईलाइनर लगाते हैं।
और अब बारी आती है आई लेसेस को कर्ल करने की। तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ एक आई लेस कर्लर और इससे मैं अपने आई लेस को ऐसे दो तीन कोट में कर्ल करूँगी।
और सेम दूसरा वाला भी मैं ऐसे ही कर्ल कर लूँगी। और अब मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे मस्कारा। मस्कारा के लिए मैंने यहाँ पे लिया है फेसेस कनाडा का मैग्नेटिक ड्रामेटिक वॉल्यूमाइज मस्कारा। ये मस्कारा काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, आपके लेसेस को बहुत ज़्यादा अच्छा वॉल्यूम देता है। फिर मैं इसे अप्लाई कर लेती हूँ।
तो यह मेरा मस्कारा होता है डन एंड आप देख सकते हैं कि आप कितने अच्छे लग रहे हैं आइज़। एंड ये मस्कारा लगा लेने के बाद आइज़ वाकई में बहुत प्यारी लगती हैं एंड आप दिन भर तो फॉल्सेस कैरी नहीं कर सकते। फिर मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ यही मॉर्फी का ये Jaclyn Hill eye shadow palette. इसमें से डार्क ब्राउन शेड लेके एक एंगल ब्रश की हेल्प से मैं अपने आईब्रोज को फिल कर लूँगी। तो यह फिल करने के बाद आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा लुक आ रहा है। और मैं इसी सिल्वर हाईलाइटर जो मैंने इनर कॉर्नर पर लगाया था उसी को एक एंगल ब्रश की हेल्प से अपने ब्राउबोन को हाईलाइट कर रही हूँ।
मैं फिर से सेम यही डार्क ब्राउन शेड को लेके अपना जॉ लाइन और चीक्स और नोज़ कंटूर करूँगी। जस्ट इस तरह से आपने कंटूर करना है। कंटूर करने से क्या होता है कि आपके फेस पे एक बहुत अच्छी शेप बन जाती है। जैसे कुछ लोगों के यहाँ पे होते हैं गड्ढे टाइप में बहुत ज़्यादा अच्छा दिखता है, अब हमारा तो इतना फेस नहीं है जो दिखेगा, तो इसलिए हम कंटूर करते हैं। आप देख सकते हैं कंटूरिंग करने के बाद। एंड इसके बाद आपने इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेना है और फिर ऐसे ही आपको अपना जॉ लाइन कंटूर करना है, ठीक ऐसे। और उसके बाद हम नोज़ कंटूर करेंगे। नोज़ कंटूरिंग के लिए भी मैंने सेम वही वाला कलर लिया है और इस तरीके से मैं अपना नोज़ कंटूर करूँगी। एंड आप कंटूरिंग के बाद देखिएगा कि कितनी ज़्यादा नोज़ जो है शार्प लुक देती है। और उसके बाद आप इसे अच्छे से फिंगर से एक बार ब्लेंड कर लीजिए। तो आप देख सकते हैं मेरे नोज़ को एक कितना अच्छा शेप मिल गया। और फिर मैं यहीं पे सेम वही हाईलाइटर को लेके अपने नोज़ पे लगा लूँगी। एंड ब्लश के लिए भी मैं यही पैलेट यूज़ करने वाली हूँ। इसी में का ये रेड कलर मैं बिल्कुल हल्का सा लेके एंड इसके साथ मैं ये पीच कलर लेके दोनों को मिक्स करूँगी एंड बिल्कुल हल्का हल्का सा अपने चीक्स पे अप्लाई करूँगी इस तरीके से। सी कितना प्यारा लगा। तो मैंने आज आपको एक पैलेट से कितने सारे यूज़ करके दिखाए हैं। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ ताकि उन्हें भी कुछ हेल्प हो। और मैं यहाँ पे भी अपने हाईलाइटर लगाऊंगी हल्का हल्का सा बिल्कुल, ताकि थोड़ा सा ग्लो आ जाए फेस पे। तो ये मेरा full face makeup look complete होता है। अब बचा है सिर्फ और सिर्फ लिपस्टिक। लिपस्टिक के लिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले लिया है ये मेबेलिन का क्रेयॉन लिपस्टिक। इसे मैं बहुत ही हल्का हल्का सा अप्लाई करूँगी। तो या ये हो गया, काफ़ी है। और इसी को मैं अच्छे से पहले फिंगर की हेल्प से ब्लेंड करूँगी। और अब जो मैंने यहाँ पे लिपस्टिक लिया है वो है लैक्मे का फॉरएवर मैट लिक्विड लिपस्टिक। ये in the shade mauve party I think. तो इसे मैं, ये एक मैट शेड है, इसे मैं अच्छे से अप्लाई करूँगी। एंड इसके बाद देखिएगा कि मेरे लिपस्टिक का कलर कितना ज़्यादा अच्छा लगेगा। मेरा फुल फेस मेकअप लुक तो कंप्लीट हो गया एंड मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। I know आपको भी अच्छा लग रहा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। एंड अब मैं मिलती हूँ आपसे अपने फुल फाइनल लुक के साथ, ज्वेलरी एंड एवरीथिंग के बाद मिलती हूँ मैं आपसे।
तो यार गाइस ये था मेरा फाइनल लुक। मैंने यहाँ पे जो ज्वेलरी वेयर किया है वो है एक इंस्टा स्टोर की तरफ से मैंने यहाँ पे पासा वेयर किया है, थोड़ा सा ट्रेडिशनल लुक के लिए, एंड बिंदी क्योंकि मुझे पसंद है। सो यार ये था मेरा फाइनल लुक। आई होप आप सभी को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। सो मिलती हूँ मैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, see you in the next video.